टागिट सिलीट गाइज, आज हम क्लास सिख सिविक्स का चाप्टर एट करने जा रहे हैं, रूरल लाइवलिहुड्स बहुत ही इजी चाप्टर है और इस चाप्टर में बहुत सारी स्टोरीज दी भी हैं जिसके थूँ ये चाप्टर एक्स्पेंग किया गया है इन स्टोरीज की थूँ आपको आइडिया लगेगा कि रूरल इंडिया में कैसी लाइवलिहुड्स एग्जिस्ट करती हैं, लोग कैसे पैसे कमाते हैं, उनका प्रोफेशन क्या होता है साथ एसाथ हम ये भी जानेंगे कि इन प्रोफेशन में प्रोफेशन की प्रोब्लम्स क्या होती है जैसा कि आपको मालूम है कि जब अलग-अलग रीजिन में रहते हैं, तो लोगों का काम डिविए्ट होता है और हम ये भी देखेंगे कि उनकी life situations में क्या similarities हैं और उनमें क्या-क्या problems face करते हैं वो, ठीक है? तो as usual, एकदम simple format में इस chapter को complete कर लेंगे, so let's start! पहले हम एक broad idea ले ले लेते हैं कि villages में किस type के काम exist करते हैं बहुत सारे तरह की काम हो सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे लोग और उनकी families जो होती हैं, वो agriculture में involved होती हैं In fact, जैसे ही हम villages की बार में सोचते हैं, हमें agriculture ही धियान आता है लेकिन उसकी अलावा बहुत सारे professions और exist करते हैं, जिसको हम कहते हैं non-farm work तो जो भी लोग agricultural practices में नहीं involved होते हैं, खेती नहीं करते हैं, वो non-farm practices करते हैं, non-farm works करते हैं उसके साथ-साथ काफी लोग services भी provide करते हैं, जैसे कि blacksmith, nurses, teachers, washermen, weavers, barbers, cycle repair person ये कितने सारे लोग हैं, जो कितने सारे काम करते हैं इसके अलावा क्या काम होता है, shopkeepers and traders, जो लोग जैसे चाय की दुकान चलाते हैं, या grocery shop चलाते हैं, कपड़े की दुकान चलाते हैं, fertilizers और seeds बेचते हैं, ये सारे shopkeepers होते हैं, traders होते हैं इसके अलावा और भी professions होते हैं, जैसे construction workers, या lorry drivers, truck drivers, ऐसे कितने सारे काम हैं, जो लोग करते हैं, especially in rural areas में तो जैसा कि मैंने आपसे कहा, इस chapter में बहुत सारी, छोटी stories हैं, और generally हम क्या करते हैं, हम उन stories के key points आपको बताते हैं, लेकिन यहाँ पे पूरा chapter ही stories से बना हुआ, तो इसलिए इन stories को हम थोड़ा सा detail में पढ़ेंगे, ठीक हैं, तीन short stories हैं, जिसमें से दो जो हैं, वो कल कलपट्टू विलिज के पास एक दूसरा गाउं है, पुदूपेट, वहाँ पे बेस्ट हैं, इन stories से हम एक general idea लगेगा कि rural areas में livelihood कैसी होती है, पहले जान लेते हैं थोड़ा सा कलपट्टू विलिज के बारे में, क्योंकि दो stories वहीं पे बेस्ट हैं, कलपट्टू विलिज की earning agriculture से आती है, इसका मतलब maximum families agriculture में involved है, कुछ coconut groves और mango orchards भी है, इसका मतलब कुछ-कुछ लोग जो हैं, वो coconut की पेड़ भी लगा रखे हैं और mango की पेड़ भी लगा रखे हैं, और उसके साथी साथ cotton, sugar cane और plantain भी उगाया जाता है, cotton मतलब रूई, sugar cane मतलब गन्ना, और plantain मतलब एक ऐसा fruit होता है, जो banana जैसा दिखता है, लेकिन उसको एक vegetable की तरह पका के खाया जाता है, तो यह एक general setting है Kalpattu village की, यहाँ पे एक lady रहती है, जिनका नाम है Tulsi, पहली story इन ही के बारे में है, Tulsi जो है, वो एक आदमी है Ramalingam, उनके agricultural land पे काम करते हैं, तो agricultural land का owner है Ramalingam, और Tulsi वहाँ पे काम करते हैं, as a worker, Ramalingam एक farmer है, जिनके पास 20 acres paddy fields हैं Kalpattu village में, तो बहुत बड़े fields हैं, rice के fields हैं, जहाँ पे वो rice होगाते हैं, Tulsi जो है, वो शादी से पहले भी, अपनी marriage से पहले, जिस village में रहती हैं, वहाँ पे भी, वो as an agricultural worker काम करती थी, paddy fields में, तो उनको आदत है ऐसे काम करने की, उनके जो work hours हैं, वो सुबह 8.30 से शाम को 4.30 तक होते हैं, और वो यही काम इतने सालों से कर रहे हैं, in fact, अब जब उनकी age थोड़ी जादा हो गई है, तो अब उनको यह काम करने में problem होती है, क्योंकि पैड़ी की field में जब आप काम करते हो, तो आपको लगतार जुब के काम करना पड़ता है, और आपकी पैर जो होते हैं, वो पानी में होते हैं, जैसे जैसे उनकी age बढ़ रही है, यह काम उनको थोड़ा stressful लग रहा है, रामलिंगम की जो wife है, उनका नाम है करुथमा, और वो सारे workers को supervise करती हैं, उनका काम देखत तो यह एक permanent job नहीं है, उनको fields पे generally four times a year बुलाया जाता है, पहला काम है saplings को prepare करना, जो rice की saplings होती है, जो paddy की saplings होती है, saplings मतलब छोटा पौधा, उनको पहले तयार करके अलग से रखा जाता है, जिससे वो थोड़ा सा grow कर सके, उसके बाद उनको field में plant किया जाता है, तो transplanting में ज़रूरत पड़ती है, तीसरा जब plants थोड़े बड़े हो जाते हैं, तो plants के साथ साथ वहाँ पर weed भी उग जाती है, जो जंगली घास होती है, वो भी उग जाती है, तो उसको हटाना ज़रूरी होता है, तो weeding करने के लिए, मतलब उन weeds को निकालने के लिए, फिर workers ब per day देते हैं, तो that is their owning per day, तुलसी का जो पहले वाला विलिज था, जहाँ वो मैरेच से पहले रहती थी, वहाँ पे इससे थोड़े से जादा पैसे मिलते थे, लेकिन तुलसी फिर भी यहाँ पे काम कर रही है, क्योंकि रामलिंगम प्रोवाइड डिपेंडबल वर्क, इसक सबसे सस्ता जो मिल जाए हम उसको बुला लाएं, वो इतना यह सब नहीं करते हैं, वो सेम वरकर्स को ट्रस्ट करते हैं, और उनहीं को हर साल बुलाते हैं, तो इससे वरकर्स का भी फाइदा होता है, क्योंकि उनको मालूम है कि यह काम फिक्स्ट है, और हमें यह काम मिलने ह तो हर साल इस काम से जो थोड़े बहुत पैसे आते हैं, वो पकके हैं, वो आइनगेगें. अब तुल्सी के वर्क के बार में जानली है, अब थोड़ा सा उनकी पर्सनल लाइफ के बार में जानलेते हैं. तुल्सी के जो husband है, उनका नाम है Raman, और वो भी एक laborator है. तुलसी और रमन का खुद का कोई agricultural land नहीं है जहाँ पे वो खुद की खेती करें transplanting season में जैसे तुलसी तो वहाँ पे काम करने जाती है रामलिंदम के fields में रमन जो है वो pesticide शरकने का काम करते हैं pesticide से आपको भी मालूम है crops में कीडे नहीं लगते हैं heat नाशक भी बोलते हैं इसको हिंदी में तो रमन जो है वो pesticide शरकने का काम करते हैं और जब farms पे कोई काम नहीं होता है तब वो बाहर जाके काम ढूंदते हैं जैसे की आसपास जहां पे वो रहते हैं उसकी पास में एक river है जहां से sand को load किया जाता है construction में यूज करने के लिए तो वहां पे laborer का काम कर लेते हैं या फिर पास में quarry भी है quarry का मतलब जहां से stones की mining होती है पत्थरों की mining होती है जहां से पत्थर निकाले जाते है construction में यूज करने के लिए तो एक टिपिकल लाइफ स्टाइल है हस्बन वाइफ की जहाँ पे तुलसी भी वहाँ पे बाहर काम करने के साथ साथ घर पे भी cooking, cleaning, कपड़े दोना ये सब काम करती हैं उसके साथ साथ वो कुछ और काम भी करती हैं जैसे पास की forest से जाके firewood collect करके लाना दूसरी ladies के साथ वहाँ पे अड्मिट करना पड़ा था तो उस hospital के पैसे चुकाने के लिए उन्होंने रामल लिंगम से पैसे बोरूप किये थे और उस पैसे को वापस चुकाने के लिए उनको अपनी cow उनके पास एक cow थी उसको sell करना पड़ा था पहली चीज एक्स्ट्रा वर्क जो रूरल फैमिलीज होती है उसमें से काफी फैमिलीज को कुछ एक्स्ट्रा काम करने पड़ते हैं जैसे की firewood collect करना जिससे वो जला के fuel की तरह use कर सके या पानी लेके आना या अपनी cattle को grace कराने ले जाना ये एक्स्ट्रा काम होते हैं जिस इसमें से around two-fifth families agricultural laborers की तरह ही काम करती हैं तो two-fifth कितना हुआ अगर आपने fractions पढ़े हैं तो आपको मालूम है अगर hundred families हैं तो उसका two-fifth कितना हुआ 40 families so that is around 40% तो rural India की 40% families agricultural laborers की तरह काम करती हैं इन में से कुछ-कुछ families के पास अपने खुद के भी छोटे lands हैं लेकि वो पैसे कमा सके लेकिन काम तो करना ही पड़ेगा वरना पैसे कहां से आएंगी अगर आप साल में सिर्फ कुछ-कुछ time काम करो और उसकी थोड़ी बहुत income हो तो पूरे साल sustain कैसे करेंगे तो इसलिए काफी लोग जो है वो काम की तलाश में जब उनके पास काम नहीं होता है तो काफी दूर-दूर तक travel करके जाते हैं to find work और ये travel और migration generally कुछ particular seasons में होता है जब उनके खुद के गाउं में काम available है तब वो migrate नहीं करते है जब वहाँ पे काम available नहीं होता है जिस season में तब वो travel करके जाते हैं और कहीं और काम घूंबते है अब story थोड़ी आगे बढ rice mill को बनाने के लिए उन्होंने कुछ पैसे खुद के use किये थे और कुछ पैसे government bank से loan में लिये थे rice mill मतलब एक ऐसी factory जहां पर rice को process किया जाता है rice को crop से निकाल के साफ करके बेचने के लिए तयार किया जाता है तो Ramalingam जो है वो अपने village से और आसपास की village से paddy खरीबते है उसको process करते हैं और पर जो rice ready होता है उसको traders को बेचते हैं This is a good source of income इससे उनको अच्छी खासी income मिल जाती है जो दूसरी story है वो है सेकर की अभी तक हमने देखा तुलसी की story जिनके पास land खुद का नहीं था वो agricultural laborer सेकर जो है वो एक small farmer है इनके पास खुद का land है 2 acres बड़ और इनकी पूरी family field पे काम करते हैं यह दूसरे agricultural laborers को hire नहीं करते हैं family मिलके ही काम कर लेती हैं कभी-कभी जब workload increase हो जाता है जैसे especially harvest season में जब बहुत महनत लगती है तो agricultural laborer hire करने के बजाए यह क्या करते हैं आस-पास के दूसरे farmers की help लेते हैं तो जो पडोसी farmers है वो भी जाके help कर देते हैं फिर जब उनके यह harvesting होती है तो सेकर और उनकी family भी जाके वहाँ help कर देती है तो इस तरह से neighbors जैसे एक दूसरे की help करते हैं वैसे के लोग अपना काम कर लेते हैं सेकर ने अपने काम के लिए अपने field के लिए trader से seeds और fertilizer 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 मतलब खाद जिससे crops अच्छे ह उस loan को चुकाने के लिए सेकर की जो field है 2 acres की field उससे around 60 bags of paddy मिल जाते हैं इसमें से कुछ bags तो वह trader को दे देंगे अपना loan settle करने के लिए अपना loan चुकाने के लिए और कुछ bags वह अपने घर के लिए रख लेंगे जिसको वह खाने की तरह घर में यूज कर पाए लेकिन यह जो rice है यह उनके लिए सिर्फ 8 months चलेगा जो वह अपने personal use के लिए रखेंगे that will last only for 8 months तो उनको कुछ extra पैसे चाहिए जिससे वह बाकी बचेवे महिनों में भी खाना प्रवाइड कर सके हैं अपने घर को तो इस extra income के लिए वह रामलिंगम की rice mill में काम करते हैं यहाँ पे वह help करते हैं दूसरे farmers से paddy collector के लाने में और साथी साथ सेकर के पास एक cow भी है जिसका milk वो local milk cooperative में sell करते है milk cooperative एक ऐसी company होती है जहाँ पर जितने भी लोग है जिनके पास cows या buffalo's है वो milk लेके आते है milk cooperative में और milk cooperative क्या करता है उनको उसके अच्छे पैसे देता है और उस milk को process करके pack करके sell करता है market में ऐसा एक बहुती famous इंडिया का milk cooperative है अमूल दूसरा है mother dairy तो यह सब milk cooperative है तो इस तरह से जो भी extra income आती है सेकर के पास इससे वो बचेवे महिनों में अपना घर चला पाते हैं तो इस story से हमने क्या सीखा what did we learn पहली चीज debt के बारे में debt मतलब उधार काफी बार farmers को seeds, fertilizers ऐसी चीज़ें उधार पे लेनी परती है या फिर वो इसके लिए अगर पैसे लेते हैं तो money lenders से पैसे borrow करते हैं money lenders से उधार पे लेते हैं अगर seeds अच्छी quality की नहीं हुई या फिर crops खीडों ने attack कर दिया, crops खराब हो गए तो major crop failure हो सकता है जितनी भी मेहनत करी खेती में सब बेकार हो जाएगी crops तब भी खराब हो सकते हैं अगर बारिश सई टाइम पे नहीं ही या अपनी family को support करने के लिए उनको और पैसे बोरो करने पड़े और ऐसा करते करते काफी बार ऐसा होता है कि लोन इतना बड़ा हो जाता है कि उसको वो वापस चुकाई नहीं पाते हैं अगर ऐसा हो जाता है तो हम कह सकते हैं कि उनकी उपर उधारी चड़ गए तो यह कॉमन चीज है जो फार्मर्स में हो रही है और इन स्टोरी से आपको आइडिया लग रहा है कि रूरल इंडिया में जो प्रोफेशन्स हैं उनके फीचर्स क्या हैं उनकी चारेक्टर्स्टिक्स क्या हैं और लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ती है तरिस फार्मिंग इन नागालांड नागालांड में एक विलिज है शिजामी जो की फेक डिस्टिक्ट में सिट्वेटेड़ है यहां के जो लोग है वो चाकेसांग कम्यूनिटी के हैं और यह टेरिस कल्टिवीशन करते हैं इसका मतलब क्या है? टेरिस फार्मिंग का क्या मतलब होता? इसका मतलब नागालांड में जो हिल्स का रीजिन है वहां पे लैंड को फ्लैट कर दिया जाता है फ्लैट, प्लोट्स डिवाइड कर दिया जाते हैं और इस तरह से carve किये जाते हैं, जैसे कि steps हो, सीडियां होती है न, steps, बस वैसा ही बना देते हैं land को, हर plot के जो sides होते हैं, उनको थोड़ा सा raise कर दिया जाता है, जिससे पानी नीचे ना जाए, पानी उसी के अंदर, उस area के अंदर retain हो पाए, रुक पाए, इससे क्या होता है, पानी नीचे नहीं बह जाता है, उसी खेत के अंदर या उस land के plot के अंदर, पानी retain रहता है, जिससे की rice का cultivation हो सकता है, क्योंकि rice cultivation में पानी की बहुत जादा जरूरत होती है, तो आप ये समझो कि वो hill को काट के, carve करके, flat plots of land बनाते हैं, जहां पे वो farming करते हैं, और उन plots of land के sides को थोड़ा सा high कर देते हैं, जिसे पानी नीचे ना बह जाए और खेत के अंदर ही रहे, इसको कहते हैं terrace farming, शिजामी के जो लोग हैं, उनके सबके individual fields हैं, सबके खुद के fields हैं, लेकिन वो साथ में मिलके एक दूसरे के fields में भी काम करते हैं, छै से आठ लोगों का group बना तो शाम को सब मिलके साथ में खाना खाते हैं, और यही चीज चलती रहती है कई दिनों तक जब तक काम complete ना हो जाए, तो आप देख सकते हो farming के अंडर में, उन्होंने कितनी अच्छी community बना ली है आपस में, जहां पर एक दुसरे की help करते हैं, एक दुसरे को support करते हैं, और इतने अच्छे से farming practice करते हैं, फिर हम आते हैं agricultural laborers और small farmers पर, तुलसी की story और सेकर की story से हमें ये समझ में आ गया था, तुलसी एक agricultural laborer थी, और सेकर जो थे, वो एक small farmer थे, तो उनकी story से हमें काफी idea लग गया था कि इन लोगों को अपने professions में क्या problems face करने ही पड़ते हैं, इ that makes it 40%. 2 out of 5 कितना हुआ? 40%. ये सारे लोग उस काम पर depend करते हैं, जो इनको दूसरों की fields में मिलते हैं, इन में से काफी जो होते हैं, वो landless होते हैं, मतलब उनके खुद के पास कोई land नहीं होता है, या फिर हो सकता है, इन में से कुछ लोगों के पास बहुत छोटे plots of land हो, ज पूरा करता है, और इंडिया में about 80% of farmers, ऐसे ही small farmers है, 20% जो इंडिया की farmers हैं, वो large farmers हैं, और village का जो काफी सारा land है, वो वो ही लोग कल्टिवेट करते हैं, वो ही लोग उसमें खेती करते हैं, और वो लोग जो production करते हैं, उसमें से काफी हिस्सा वो है, जो markets में sell किया जाता इस type के दूसरे काम भी करते हैं, तो अभी तक हमने जितना भी पढ़ा वो था farming के बारे में, so we now know that many families in rural India practice agriculture, वो farming करते हैं, लेकिन सब लोग farming नहीं करते हैं, कुछ और भी काम करते हैं, जैसे कि हमने सबसे पहले discuss किया थो, इस chapter की starting में, so apart from farming, दूसरे काम भी करते हैं, जै लेकिन वहाँ पे forests भी हैं, तो forest से समान लाके collection करना वो भी एक important part of livelihood है, क्योंकि forests में ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं, जिसको बेच के या जिसको use करके, rural families पैसे कमा सकते हैं, जैसे कि क्या, mahua, tendu leaves, honey, इस type की कोई भी चीजें जो वो forest से collect करते हैं, उनको वो traders को बेचत हैं, towns हैं, वहाँ पे जाके milk sell करें, इससे भी वो पैसे कमाते हैं, और coastal areas में, जो sea के पास जो area situated है, वहाँ पे लोग fishing करके भी अपना घर चलाते हैं, इसी से related हमारी third story है, जो पुदूपेट village में situated है, एक village है, पुदूपेट, जो कलपट्टू village के पास है, और यहाँ पे sea के पास है, इसी लिए fishing कर पाते हैं, और men जो भी fish पकड के लाते हैं, जो women of the house होती हैं, वो local market में उसको sell करती हैं, और यह सब काम जो भी है, यह सुबह सुबह शुबह शुरू हो जाता है, मतलब सुबह 7 बजे लोग fish पकड के वापस भी आ जाते हैं, जो बड़ी- catamaran's होती हैं, जो boats होती हैं, वो fish के साथ return करती हैं, अपने catch के साथ, और जितनी भी women है, वो सब इखटा होती हैं, वहाँ पे fish को buy और sell करने के लिए, जो third story है, वो है Aruna और Pariwellen की, Aruna और उनकी family, Kudupet village में रहते हैं, उनके husband का नाम है Pariwellen, तो वो उनके brother, और उनकी brother-in- जो भी fish पकड के लाते हैं, Aruna उसमें से कुछ fish side में रख देती हैं, अपने घर के लिए, जो वो लोग खाएंगे as a family, और बाकी fish जो भी है, वो उसको sell कर देते हैं, auction कर देते हैं, जो उस fish के सबसे जादा पैसे देगा, वो fish उसको दे दी जाएगी, इसको कहते हैं auction हैं, एक Pariwellen और Aruna का, दूसरा उनके brother का, तीसरा उनके brother-in-law का, और fourth equipment का, equipment मतलब जो catamaran जिसमें वो fishing करने जाते हैं, उसका, उसके engine का, उसके nets का, क्योंकि इन सब का भी तो खर्चा होता है, आपको boat को maintain करना है, उसके engine को maintain करना है, जिस net में आप fish को पकड़ते हो, उसको maintain कर और Aruna है, ये सब चीजें भी खराब होती है, तो उसमें भी पैसे लगते हैं, तो जो fourth हिस्सा है, वो इन सब equipment की maintenance के ले जाता है, अब क्योंकि catamaran, engine और nets जो है, वो Aruna और उनके husband के हैं, तो ये fourth हिस्सा भी उनहीं को मिलता है, अब ये जो boat के engine आते हैं, catamaran के, ये सस्ते आते नहीं, तो इसको खरीदने के लिए, Aruna और पारिवलन ने bank से loan लिया था, उससे उन्होंने engine खरीद के catamaran पे लगाया था, और इस engine की वज़े से, अब वो sea में जादा दूर तक जा पाते हैं, जादा अच्छा है, और इसके force की वज़े से, अब वो sea में जादा दूर जा पाते हैं, और जादा better fish पकड़ पाते हैं, fish जादा अच्छी पकड़ेंगे, तो पैसे भी तो जादा अच्छे मिलेंगे न, फिर जो भी लोग, mostly women, जो पुदूपेट से fish खरीदती हैं, वो दूसरे आसपास के towns और villages में जाके उनको sell करती हैं, और सिर्फ women ही नहीं ख खरीदती हैं, traders भी काफी बार directly पुदूपेट विलिज में ही आके फिश को खरीदते हैं, मतलब अगर आप और आगे से खरीदोगे तो आपको बहत महंगी मिलेगी न, अगर डिरेक्ली सोर्स पे जाकी खरीद लोगे, तो सस्ती मिल जाएगी, तो traders भी काफी प्रिफर करते ये लोग सब मिलके nets को untangle करते हैं, repair करते हैं और अगले दिन की तयारी करते हैं, early morning 2 o'clock, तो यही इनका routine चलता रहता है साल की काफी महिनों में, लेकिन हर साल around 4 months के लिए, जितने समय तक monsoon रहता है, जितने समय तक बारिश का मौसम रहता है, उस समय fish का breeding season भी होता है, जिस समय fishing करना सही नहीं होता है, so these are called the lean months, क्योंकि इसमें जो fishermen है, वो fishing नहीं कर सकते हैं, इन महिनों में उनको traders से पैसे बोरो करके survive करना पड़ता है, क्योंकि fishing तो आप कर नहीं सकते हैं, पैसे कहां से कमा होगे, तो इसकी वज़े से काफी बार उस loan को चुकाने के लिए, बा source of livelihood है, जिससे वो पैसे कमाते हैं, वो ही करना allowed नहीं होता है, वो ही नहीं कर पाते हैं, काफी बार इननों को इस बात से भी सफ़ा करना पड़ता है, जैसे कि natural calamities आ जाती है, for example, tsunami, sea के पास तो tsunami एक major problem है, tsunami क्या होता है, जब sea में sea के floor पे earthquake आता है, तो उसकी वज़े से बह fishing practice करते हैं, जिनका main livelihood is fishing, so what have we understood so far, अभी तक हमने क्या पढ़ लिया, basic livelihoods क्या है, rural India की, कुछ लोग farms पे काम करते हैं, और कुछ लोग non-farm activities से पैसे कमाते हैं, जो भी लोग farms पे काम करते हैं, उनको अलग-अलग चीजे करनी पड़ती हैं, जैसे अपना land prepare करना पड़ता ह फिर seeds डालनी पड़ती हैं, जो जंगली घास या weed उग जाती है, उसको हटाना पड़ता है, crops जिब तयार हो जाते हैं, तो उनको harvest करना होता है, उनकी कटाई करनी होती है, जिससे फिर उसको sell कर सके, सबसे जादा busy लोग तब होते हैं, जब आपको sowing करनी है, मतलब जब beech डाल रहे हो, और जब आपको harvesting करनी हो, मतलब जब आप crops की कटाई कर रहे हो, तब सबसे जादा काम होता है, तो ये जो भी काम है, ये एक certain point of time पर करने पड़ता है, मतलब पहले आप beech डालोगे, फिर थोड़े दिनों बाद उसमें plants आएंगे, फिर उसके कुछ time बाद आप weeding करोगे, और last में आप harvest करोगे, ये जितने भी crops उखते हैं, ये nature पर depend करते हैं, seasons पर depend करते हैं, और इसलिए जो काम है, वो भी seasonal होता है, किसी किसी season में जाधा काम होता है, और कभी कभी कम काम होता है, जब आप beech डाल रहे होते हो, और जब आप crops की कटाई कर रहे हो farmers, agricultural laborers, fishing families, craftspersons, ऐसे कई सारे जो professions हैं villages में, इनको पूरे साल काम नहीं मिलता है, कुछ-कुछ महीने ऐसे हो सकते हैं, जिसमें इनके पास काम नहीं हो, पर इन सारे professions में, क्या difference है और क्या similarity है, यह हमें मालू में कि कई सारे लोग laborers की तरह काम करते हैं, काफी सारे जो farmers हैं, वो अपने लिए भी crops उगाते हैं, और market में sell करने के लिए भी crops उगाते हैं, काफी बार families को अपने survival के लिए पैसे बौरो करने पड़ते हैं, जब उनके पास काम available नहीं होता है, या जब काम का season नहीं होता है तब, और जिन traders से उन्होंने पैसे बौरो की होते हैं, काफी बार उनको अपना जो produce है, वो उन traders को कम दाम पर बेचना पड़ता है, उस loan को चुकाने के लिए, तो इससे हमें तीन important चीज़ें मालूम पड़ गई, पहला, कि लोग कैसे survive करेंगे, या वो कैसे earn करते हैं, ये depend किस चीज़ पर करता है, उस land पर जिसको वो cultivate कर रहे हैं, वो कितना बड़ा है, किस चीज़ का है, वहाँ पर क्या उगाया जाता है, इन सारे factors पर depend करता है, कि उनकी earning क्या होगी, और वो कैसे survive करेंगे, कांट्री के अलग-अलग regions में, अलग-अलग crops उगाय जाते हैं, हमें ये भी मालूम पढ़ गया, और third, और सबसे important, कि चाहे वो किसी भी region में हो, और उनकी बीच में जितने भी differences हो, लेकिन उनकी जो life situations हैं, उनकी जो problems हैं, उनकी everyday life में, काफी सारी similarities होते हैं, so their lifestyle may be different, but their living conditions are very similar. इसी के साथ, हमने ये chapter पूरी तर से complete कर लिया है, I hope आपको इस समझ में आ गया होगा, अगर आपको हमारा lecture पसंद आया होगाई, तो प्लीज सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करिए, हमें बताईए कि आपको हमारे lectures कैसे लगते हैं, I'll see you guys next time with the next chapter, तब तक के लिए stay safe and study well. Bye-bye.